नमस्ते, मैं alka thakur हूं और आप सभी का Alka Medical Classes में स्वागत है। तो आज हम किस टॉपिक पर डिस्कस करेंगे? आज हम बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर डिस्कस करने वाले हैं जिससे सभी लोग परेशान होते हैं, परेशान हमेशा रहते हैं और उनको ऐसा लगता है कि प्रॉब्लम सिर्फ उनके साथ ही है और इसका इलाज संभव ही नहीं है। लेकिन जानकारी नहीं होने के कारण, जानकारी नहीं होने के कारण ऐसा होता है। अब आप समझिए, डायबिटीज़ के पेशेंट हमेशा बोलते हैं कि उनके पैरों में जलन रहती है। क्यों जलन है पैरों में, इसको हम आज समझेंगे। साथ ही जलन है तो आप क्या-क्या उपाय कर सकते हैं, खुद से क्या उपाय कर सकते हैं, दवा आपको क्या दी जाती है, इसके बारे में भी हम थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। तो आज के लेक्चर में हम यही पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले अगर मैं कहूँ कि पैरों में जब जलन होती है तो उसको हम क्या बोलते हैं, ये एक लक्षण है। क्या है? लक्षण है। उसको हम बोलते हैं बर्निंग सेंसेशन, मतलब हल्का हल्का पैर आपका जलता है, उसको हम बोलते हैं बर्निंग सेंसेशन, मतलब आपको महसूस होता है। ये तो क्लियर है। अब क्यों होती है, हम ऐसा मानते हैं, हम ऐसा नहीं, साइंस भी ऐसा मानती है, साइंस मानती है ऐसा, इसीलिए फिर हम भी मानते हैं। तो जब साइंस ऐसा मानती है, क्या मानती है कि जब भी आपके पैरों में जलन होगी, इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं वो आपके ब्रेन में खराबी से संबंधित है। आपके ब्रेन में अगर प्रॉब्लम होगा तो आपको पैरों में जलन होगी, क्योंकि ब्रेन में जब खराबी होती है तो सबसे पहले पैर का जो नस होता है वो फिर अफेक्ट हो जाता है, वहाँ पर आपको लक्षण दिखते हैं। वहाँ के नसों में या तो सूजन हो जाता है, बहुत सारी बीमारियाँ ऐसी है जो आपके सर में होती है, अल्जाइमर डिजीज़ या फिर कैंसर भी होता है ब्रेन में। इससे क्या होता है, आपका जो पैर है वो डायरेक्ट इससे प्रभावित होता है। इतना क्लियर है। अब ब्रेन में क्या होता है, जो भी हम सुनते हैं, जो भी हम देखते हैं, फिर हम उसको सोचते हैं, समझते हैं, एनालाइज करते हैं, ब्रेन में कुछ ना कुछ चलता है और फिर जा कर के हम फिर डिसीजन लेते हैं या फिर हम रिस्पॉन्ड करते हैं। इसका मतलब है कि ब्रेन में कैपेसिटी है सूचनाओं को समझने की और सूचना को फिर भेजने की। तो ब्रेन में क्या हो गया, ब्रेन में बहुत सारे तंत्रिका तंत्र होते हैं जिसको हम बोलते हैं फाइबर, जिसको हम बोलते हैं फाइबर नर्व्स। तो ये जो नर्व्स फाइबर है या फिर फाइबर नर्व्स है, ये फिर डैमेज होने लगती है। अगर ब्रेन की बात करें तो ब्रेन को फिर हम दो पार्ट में भी डिवाइड कर देते हैं, सी एन एस और पी एन एस, सी एन एस और पी एन एस। अब ये जा कर के और आगे पार्ट में डिवाइड हो जाता है, लेकिन यहाँ पर समझने वाली ये बात है कि जब हमने ब्रेन को बांटा तो यहाँ पे कभी-कभी आपका सेंट्रल नर्वस सिस्टम यानी कि जो मेन भाग है वो खराब ना हो करके उसके साथ में जो सहायक वाला भाग है वो फिर खराब होने लगता है, जिससे आपके पैरों में जलन होती है। जब भी किसी को डायबिटीज़ होगा उसके पैर में जलन होगा। जब भी किसी के किडनी में समस्या होगी, किडनी में बहुत लंबे टाइम से जब समस्या होती है तब भी उसको दिक्कत होगा।
साथ ही अगर किसी को सार्कोइडोसिस है, सार्कोइडोसिस, इसका मतलब क्या होता है, हमारा बॉडी किस चीज़ से बना हुआ है, हमारा बॉडी बहुत सारी कोशिकाओं से मिलकर के बना है और बहुत सारी कोशिका, छोटी-छोटी कोशिका मिलकर के ही अंग का निर्माण करते हैं। तो इससे क्या हुआ, इससे उस कोशिका में जब सूजन होने लगती है उसी को हम बोलते हैं सार्कोइडोसिस, और इसमें भी आपको पैरों में जलन महसूस होती है। जब भी आपके बॉडी में बी विटामिन बी की कमी हो जाएगी तब भी आपको पैरों में जलन महसूस होगी। साथ ही विटामिन बी सिक्स की भी कमी होती है। जब भी बॉडी में विटामिन बी सिक्स की कमी होती है तब भी आपको पैरों में जलन महसूस होता है। साथ ही जब भी आपको विटामिन बी वन, इसका मतलब क्या हुआ, इसको हम बोलते हैं थायमीन, इसको हम थायमीन भी बोलते हैं। और ये क्या करती है, बॉडी में ये ऊर्जा को बनाने का काम करती है, मतलब एनर्जी प्रोडक्शन का काम करती है। अब बॉडी में ऊर्जा कम बनती है, इसका मतलब है कि पैरों में जलन होगा। जब भी बॉडी में थायराइड ग्लैंड में गड़बड़ी हो जाती है, थायराइड ग्लैंड कहाँ पे होता है, यहाँ पे होता है, इसका भी मैंने आपको लेक्चर लिया है और आपको बताया भी है कि थायराइड ग्लैंड कहाँ होता है, उससे निकलने वाला जो हार्मोन है अगर वो ज़्यादा निकल जाए तो क्या होता है, कम निकल जाए तो क्या होता है, डिटेल लेक्चर मैंने बताया है। साथ ही इलाज क्या होता है उसको भी बताया है। लेकिन यहाँ पर हम ये समझेंगे कि अगर आपके बॉडी में ये जो थायराइड ग्लैंड है ये एक हार्मोन निकालती है। हार्मोन क्या करता है बॉडी में, हमारे बॉडी के विकास के लिए हार्मोन सहायक होता है। तो जब भी यहाँ से थायराइड ग्लैंड हार्मोन्स को निकालना कम कर दे, कम कर दे, उस कंडीशन को हम बोलते हैं हाइपोथायरॉयडिज्म। और जब भी किसी व्यक्ति को ये समस्या होती है तो क्या होता है, तो उसके पैरों में जलन होती है। मतलब थायराइड की किसी को अगर समस्या है तो पैर में जलन होगा ही होगा। किसी को किडनी में है तो भी आपको दिक्कतें होंगी। किसी को बहुत ज़्यादा किडनी में पानी भर गया है जिसको हम बोलते हैं हाइड्रोनेफ्रोसिस, उसमें भी दिक्कत होता है। किसी को यहाँ पर इन्फेक्शन हो गया हो, मतलब पैर में क्या होता है, फंगल इन्फेक्शन हो जाता है तो भी दिक्कत होता है। किसी को अगर यहाँ पे गोइन बेड सिंड्रोम हो गया है, इसमें क्या होता है, इसमें भी आपको पैरों में दिक्कत होती है, पैरों में जलन होती है। नसों में जब सूजन हो जाता है तब भी आपके पैरों में जलन होती है। किसी को हार्ट में प्रॉब्लम है तब भी देखा गया है कि पैर में जलन होगा। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम इसके इलाज के लिए अगर किसी को किडनी में समस्या है तो पहले उस समस्या को ठीक करेंगे, ऑटोमेटिक ये समस्या फिर ठीक हो जाएगी। किसी को थायराइड में प्रॉब्लम है तो पहले थायराइड ग्लैंड में जो भी दिक्कत है पहले हम उसका जब उपचार करते हैं तो ऑटोमेटिक आपके पैरों की जलन फिर शांत हो जाती है। खून की कमी से भी, यानी कि एनीमिया, खून की कमी से भी पैरों में जलन होती है। ठीक है, अब जब खून की कमी हो जाएगी तो जब पैर में जलन होता है तो जो जब भी खून की कमी पूरा होगी तो पैरों का जो जलन है फिर वो ख़त्म हो जाता है।
इसीलिए हम बोलते हैं कि जो भी कारण है पहले हमें उसका पता लगाना है और फिर उसके अकॉर्डिंग फिर हमें दवाई देनी है। किसी को पैरों में अगर इन्फेक्शन हो जाता है तो पैर में अक्सर फंगस का इन्फेक्शन होता है, तो हम क्या करते हैं, एंटी फंगल ड्रग्स देते हैं या फिर हम वहाँ पर क्रीम लगा देते हैं जहाँ से वापस से इन्फेक्शन ज़्यादा ना फैले। ठीक है, अब हम क्या कर सकते हैं, घर में हम क्या कर सकते हैं। ठंडे पानी में आपको अपना पैर एक दिन में कम से कम दो बार वापस से एक टब में ठंडा पानी रखना है और फिर उसमें पैर आपको रखना है। दिन में ये जो प्रोसेस है ये आप एक से दो बार कीजिए तो आपको फ़ायदा मिलेगा। जिसको एचआईवी है, जिसको एड्स है, उसको भी पैर में फिर जलन की समस्या होती है। जिसका इम्यून सिस्टम वीक है, इसका मतलब है कि जब एचआईवी होता है, जब एड्स होता है तो आपका जो इम्यून सिस्टम है वो काफ़ी ज़्यादा वीक हो जाता है, इसमें भी पैर में जलन होता है। तो पहले क्या करना है, उस बीमारी को पहले ठीक करना है, ऑटोमेटिक ये समस्याएँ ठीक हो जाएंगी। लेकिन जब आप घर में हैं तो आप क्या-क्या उपाय करेंगे, इसी को मैं अभी बता रही हूँ। दूसरा हम क्या कर सकते हैं, सेब का सिरका हम ले सकते हैं जो कि अनफिल्टर्ड हो, क्या हो, कच्चा भी हो और अनफिल्टर्ड जब सेब का सिरका है तो उस सिरके को गर्म पानी में डाल करके एक गिलास में जब आप गुनगुने पानी को डालते हैं तो उसमें आप छोटे चम्मच से एक चम्मच या फिर दो चम्मच सेब के सिरके को डाल करके फिर मिक्स कीजिए और फिर दिन में कम से कम आपको एक बार पीना है। ठीक है, इससे भी आपको राहत मिलेगी। साथ ही सेब का सिरका और सेंधा नमक दोनों को मिक्स करके जब आप किसी बर्तन में रखते हैं, फिर जब आप उसमें अपने पैर को डुबोते हैं और 15 से 20 मिनट तक जब ये प्रोसेस करते हैं तब भी आपको राहत मिल सकती है। गुनगुना पानी लेना है एक गिलास और फिर उसमें एक से दो चम्मच हल्दी डालना है और फिर उसको पीना है। दूसरा हम क्या कर सकते हैं, हल्दी का पेस्ट बना करके अगर आपको वहाँ पे जलन होता है तो वहाँ पे फिर आपको लगाना है, जिससे आपको जलन में राहत हो। कभी-कभी हम ऐसा देखते हैं कि पैरों में जलन भी होती है, साथ ही वहाँ पर लाल लाल सा हो जाता है, मतलब रेडनेस की समस्या हो जाती है, पैरों में सूजन की समस्या भी हो जाती है, उससे फिर दिक्कत होने लगता है। कभी-कभी नसों के अंदर भी सूजन हो जाती है, तो जब आप हल्दी को पीते हैं तो अंदर में क्या होता है कि जो भी सूजन है वो भी वो कम करने का काम करती है। इसके बाद क्या करना है, इसके बाद आपको सेंधा नमक, सेंधा नमक लेना है। गुनगुना पानी आप लीजिए एक गिलास और फिर उसमें सेंधा नमक डालिए एक चम्मच और फिर आप उसको घोल करके पीजिए। लेकिन ये वाला जो प्रोसेस है ये जिसको भी हाई ब्लड प्रेशर की समस्या है या फिर जिसको हार्ट की प्रॉब्लम्स है, दिल में बीमारी है, चाहे वो किसी भी प्रकार की हो, सेंधा नमक और गर्म पानी को उनको उसका सेवन फिर नहीं करना है। ठीक है, आपके करेला, करेला का जो पत्ती होता है उसको आप एक मुट्ठी लीजिए, फिर उसको पीस करके पेस्ट बना करके जहाँ भी जलन है पैरों में वहाँ पे फिर आप लगा सकते हैं। पैर में क्या होता है, तलवे में भी जलन होती है, आपके पैरों में भी लगता है कि पैर पूरा जल रहा है, तो जहाँ भी जलन हो करेला का जो पत्ता होता है उसको फिर आप पेस्ट बना करके वहाँ पे लगा सकते हैं, इससे आपको राहत मिलेगी। लेकिन मैंने क्या बोला, जो सेंधा नमक है और जो गर्म पानी वाला प्रोसेस है ये डायबिटीज़ के पेशेंट को भी नहीं करना है। अगर करना है तो आप वो देखें कि आपका जो ब्लड प्रेशर है वो फिर हाई तो नहीं है। जिसको भी ब्लड प्रेशर हाई है उसको ये नहीं करना है, जिसको भी हार्ट की समस्या है, दिल में कोई भी दिक्कत है, उसको नहीं करना है। तो इस तरह से आप अपने जलन को थोड़ा सा कम कर सकते हैं या फिर इससे राहत भी पा सकते हैं अगर दिक्कत कम है तो। अगर दिक्कत ज़्यादा है इसका मतलब है आपके बॉडी में, आपके ब्रेन में कुछ ना कुछ दिक्कत होती है। और जब भी थायमीन की कमी होती है तो व्यक्ति को अल्जाइमर डिजीज़ हो जाता है, मतलब भूलने की बीमारी या फिर कैंसर का डिजीज़ हो जाता है। तो कैंसर भी हो सकता है इसमें। तो इसमें कैंसर को पहले ठीक करना है। कीमोथेरेपी वाला जो ड्रग्स होता है जो कि हम कैंसर के पेशेंट को देते हैं ठीक करने के लिए, वो वाला दवाई, उससे भी पैरों में जलन होती है। इसके अलावा जो एचआईवी का पेशेंट है उसका जब दवा चलता है उसमें भी उसको जलन होती है पैरों में। तो क्या करना है, तो आपको या तो दवा को आपको थोड़ा सा डोज कम कर देना है, या फिर अगर आप डोज कम नहीं कर सकते हैं तो जो भी उपाय मैंने बताए हैं आप वो कर सकते हैं। कभी-कभी ऐसा होता है कि जब आप विटामिन बी सिक्स की ओवरडोज ले लेते हैं, मतलब क्या है, बॉडी में है विटामिन लेकिन आप बाहर से टैबलेट लेते हैं, उसकी वजह से भी आपके पैरों में जलन होती है। फॉलिक एसिड, ठीक है, फॉलिक एसिड की जब कमी हो जाती है बॉडी में, फॉलिक एसिड की जब कमी हो जाती है बॉडी में, उसकी वजह से भी पैरों में जलन होती है। तो जो आयंस की टैबलेट्स है उसको भी आपको ज़्यादा नहीं खाना है, लेकिन बॉडी में आयंस उचित मात्रा में होना चाहिए। तो इस तरह से आज का लेक्चर यहीं पे समाप्त होता है। Thank you so much for watching my video. अगर कोई भी आपको डाउट होता है तो आप telegram पर पूछ सकते हैं। जो पहला कॉमेंट है उसमें telegram का लिंक रहता है, आप डायरेक्ट उस ग्रुप में जा करके अपने डाउट्स को पूछ सकते हैं।